3 June को माता कलीसिया अफ्रीका महादेश के उगांडा के गौरव St. Charles Lwanga, संत जोसेफ मकासा और उनके शहीद साथियों को याद करती है और उनका त्योहार मनाती है। अठारह सौ उनासी ईस्वी में अफ्रीकी मिशनरियों द्वारा कार्डिनल लेविगरी के निर्देशन में ख्रिस्तीयता का बीज उगांडा में बो दिया गया था और बड़ी तेजी से ये बढ़ रही थी। उस समय वहां मुतेसा नामक एक राजा था और उनके कई युवा दरबारी भी ख्रिस्त धर्म को अपना लिए थे। राजा मुतेसा के मृत्यु के बाद उनका बेटा मवांगा राजा बना, जो बहुत दुष्ट और अनैतिकता में डूबा हुआ था। अपनी वासना की पूर्ति के लिए ख्रिस्तीय बच्चों और युवकों का यौन शोषण करना चाहता था। संत जोसेफ मकासा, जो राजकीय परिचरों का प्रमुख था, ख्रिस्तीय विश्वासियों की अगुवाई करता था और राजा के इस घिनौनी हरकत से उनका रक्षा करता था। अठारह सौ पचासी ईस्वी में एक एंग्लिकन बिशप जेम्स हनिंगटन राजा से मुलाकात करने आया, पर राजा मोआंगा ने निर्दयता और क्रूरता से उसकी हत्या करवा दी ताकि उनके स्वार्थपरता की पूर्ति में कोई बाधा न आए। संत जोसेफ मकासा ने इस हत्या और राजा के अनैतिक कार्यों का घोर निंदा किया। इस, उसके इस निंदा को वह बर्दाश्त नहीं कर पाया और उनका सिर से धड़ को अलग कर उनकी हत्या करवा दिया। इस तरह संत जोसेफ ख्रिस्त के सिद्धांतों पर चलते हुए और उनकी रक्षा के लिए अपनी जान दे दी। इनके शहादत के बाद St. Charles Lwanga आगे आए, बपतिस्मा ग्रहण किया और लोगों की अगुवाई करने लगे। इससे पहले वे छोटे बच्चों को धर्म शिक्षा देने का काम पूरे समर्पित भाव से करते थे। अपने जीवन और शिक्षाओं द्वारा बहुत सारे लोगों को यीशु और उसके मुक्तिदायी कार्यों के बारे में बताया और ख्रिस्तीय धर्म स्वीकार करने के लिए उन्हें प्रेरित किया। साथ ही उन्होंने जोर देकर लोगों को कहा कि वे अपनी व्यक्तिगत शुद्धता को बनाए रखें और अपने विश्वास में दृढ़ रहें।
ऐसा करने पर कोई उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। भले ही वे शारीरिक रूप, रूप से मर जाएंगे, पर आत्मिक रूप से वे अमर हो जाएंगे। जब राजा को इस बात का पता चला कि उनके कई दरबारी परिचर ईसाई बन गए हैं, राजा आग बबूला हो गया और सबों को बुलाकर उनसे पूछा कि कितने लोग ख्रिस्त धर्म में बने रहना चाहते हैं और कितने लोग उसे छोड़ना चाहते हैं। जो इसे छोड़ेगा उनको जीवित रहने का मौका मिलेगा। तेरह से तीस वर्ष तक उम्र वालों में सत्रह व्यक्ति सामने आए जो ख्रिस्त पर अपना विश्वास का साक्षी दिए और उसमें बने रहने का संकल्प लेकर घोषणा किए कि मृत्यु तक वे ख्रिस्तीयता में बने रहेंगे। इस पर उन्हें बांधकर दो दिनों तक यात्रा कराया गया, शारीरिक यंत्रणाएं दी गई और अंत में उन्हें जिंदा जला दिया गया। अठारह सौ पचासी से सतासी के बीच करीब चौबीस ख्रिस्त भक्तों को शहादत मिली। यीशु ख्रिस्त में विश्वास के कारण मरने के लिए भी वे तैयार हो गए। उन्नीस सौ बीस में St. Charles Lwanga और उनके शहीद साथियों को धन्य घोषित किया गया और उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में संत पिता पौलुस छठे ने इन्हें संत की उपाधि दी। St. Charles Lwanga अफ्रीकी कैथोलिक यूथ के संरक्षक संत हैं।